हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं पंजाब का फेमस गेम जिसे भाभी कहते हैं और गेट अवे भी कहते हैं। तो मेरा नाम है rahul और आप देख रहे हैं the games Unboxing चैनल। हम करते रहते हैं नए नए टॉयज, गेम्स और गैजेट्स की अनबॉक्सिंग। तो आज हम बना रहे हैं एक फोर प्लेयर का cardGame. इस गेम को तीन से लेकर आठ प्लेयर खेल सकते हैं। यदि इससे ज़्यादा प्लेयर हैं तो हम एक और ताश की गड्डी यूज करेंगे। इसके लिए हमें चाहिए होगी बावन पत्तों की एक ताश की गड्डी। दोस्तों, इस गेम के अंदर हमें हमारे सभी पत्तों से छुटकारा पाना होता है। तो हमने हमारा एक पुराना गेम देखा हो अड़ंगा, जो राजस्थान में चलता है। ये गेम उसी के जैसा है लेकिन कुछ वेरिएशन के साथ है। तो दोस्तों अब हम खेलना शुरू करते हैं। दोस्तों इसमें हम पत्ते दो तरीके से बांट सकते हैं, या तो हम गड्डियाँ बना दें जितने प्लेयर्स हैं उतने की, या फिर हम सबको कार्ड बांटते जाएंगे। तो पत्ते शफल कर लेते हैं। दोस्तों अब हमने पत्ते जमा लिए हैं, सभी सूट्स के पत्ते हमने अलग-अलग कर लिए हैं। तो जिस प्लेयर के पास में हुक्म का इक्का आएगा वही गेम को स्टार्ट करेगा। प्लेयर वन के पास में हुक्म का इक्का आया है तो वो गेम को स्टार्ट करता है। तो अब सभी प्लेयर्स को सेम सूट चलनी है और कोशिश ये करनी है कि बड़े पत्ते निकालने हैं, जिससे कि बाद में उनके पास में बड़े पत्ते ना बचें। अब ये जो पत्ते बने हैं चारों के चारों, ये एक हम वेस्ट पाइल बनाएंगे जिसके अंदर ये चारों पत्ते पड़े रहेंगे। ये पत्ते किसी के भी नहीं होने वाले हैं। तो हम हमारी वेस्ट पाइल को इधर रख लेते हैं। जिस प्लेयर का ये हाथ बना है उसी प्लेयर को दोबारा से चलना है। प्लेयर वन चिड़ी की चौकी चलता है, क्योंकि अब चिड़ी का एक का बना है प्लेयर टू का, तो उसकी बारी। अब प्लेयर थ्री के पास में हुक्म नहीं है, वो प्लेयर अपने पास में जो एक दूसरा सूट का पत्ता होगा वो चलने वाला है, जैसे उसने चिड़ी की दहली चल दी। अब इसे कहते हैं ठुल्ला, ठुल्ला देना या ठोला देना। तो उसने इसको ठुल्ला दे दिया है, तो ये पत्ते वापस से प्लेयर टू के पास चले जाएंगे। प्लेयर टू को कुछ और चलना पड़ेगा। इसमें एक ही पत्ते का ठोला मिलता है, अड़ंगा में सारे पत्तों का मिलता था। अब प्लेयर थ्री के पास में चिड़ी भी खत्म हो गई है, पान के इक्के का दे दिया और ये वापस प्लेयर के पास चले जाएंगे। जिस प्लेयर को ठुल्ला मिलेगा उसी प्लेयर को वापस चलना पड़ेगा। यही गेम में सबसे ख़राब पॉइंट है, तो उस प्लेयर को पत्ते मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो प्लेयर टू के पास में ईंट नहीं है, तो इसलिए उसने पान का ठोला दे दिया है प्लेयर वन को। तो प्लेयर वन ये सारे पत्ते अपने पास रख लेगा।
तो दोस्तों ये गेम इसी तरीके से चलता रहेगा। यदि किसी प्लेयर के पास में कोई सूट नहीं होगा तो वो उसको ठुल्ला दे देगा। इस गेम के अंदर जिस प्लेयर के पास में सबसे लास्ट में पत्ते बचेंगे वो गेम को हार जाएगा। अब हम सपोज करते हैं कि प्लेयर फोर के पास सिर्फ एक पत्ता बचा है और बारी है चलने की प्लेयर थ्री की, ईट की सत्ती चलता है और प्लेयर फोर के पास में एक लास्ट पत्ता बचा है ईट की चौकी, तो वो इसको चल देता है और प्लेयर फोर अब गेम के अंदर जीत गया है। प्लेयर फोर गेम को देखता रहेगा और बाकी प्लेयर्स का इंतजार करेगा कि कौन प्लेयर के पास में सबसे लास्ट में पत्ते बचते हैं। अब ये ईंट की पंजी चल देगा, ठुल्ला दे देगा। तो ईंट की सत्ती बड़ी है प्लेयर थ्री की, तो ये चारों पत्ते प्लेयर थ्री के पास में जुड़ जाएंगे। चूंकि ठुल्ला मिला है प्लेयर थ्री को, तो इसलिए प्लेयर थ्री ही पत्ते चलने वाला है। ये गेम इसी तरीके से चलता रहेगा। हम देखते हैं कि लास्ट दो प्लेयर पे गेम कैसा रहता है। दो ही प्लेयर बचे हैं, प्लेयर वन और प्लेयर टू। तो प्लेयर टू की बारी है तो, तो वो पान का सत्ता चलता है, अट्ठे का ठुल्ला देता है, हुक्म का अट्ठा चलता है और प्लेयर वन हुक्म का दुक्का चलेगा। तो अब ये बन गया है प्लेयर टू का और प्लेयर टू गेम को हार गया है क्योंकि अब काफ़ी सारे पत्ते प्लेयर टू के पास बच गए हैं। गेम को दो तरीके से प्लेयर हार सकता है, या तो उसका हाईएस्ट कार्ड उसके पास बन जाए तो अट्ठा उसके पास ही बना है तो अगली बारी उसी की है चलने की प्लेयर टू की, तो इसलिए वो गेम को हार गया है, या फिर लास्ट प्लेयर उसको ठुल्ला दे देता। एक तीसरी कंडीशन भी गेम के अंदर बनती है। यदि हम सपोज करते हैं प्लेयर पान का सत्ता चलता टू और प्लेयर वन उसको हुक्म का दुक्का उसको एज ए ठुल्ला दे देता और ये दोनों पत्ते चले जाते प्लेयर टू के पास में और प्लेयर टू हुक्म का दुक्का चलता और प्लेयर वन हुक्म का अट्ठा चलता, तो अब ये प्लेयर वन का बन जाता और ये तो चला जाता बेस्ट पाइल के अंदर। लेकिन क्योंकि हाईएस्ट कार्ड था प्लेयर वन का और उसके पास पत्ते नहीं है तो उसके पत्ते अब लेने पड़ेंगे। तो इसको दो तरीके से पत्ते ले सकते हैं। कहीं जगह पे तो पत्ते जो वेस्ट पाइल होती है वहां से लेते हैं, तो हम लेने वाले हैं वेस्ट पाइल से, और कहीं जगह पे पत्ते जो लिए जाते हैं वो अपोजिट प्लेयर होता है उसके पत्तों में से रैंडमली कोई पत्ता लिया जाता है। वो पत्तों को इस तरीके से बंद कर देगा और वहाँ से आप पत्ता ले सकते हैं। तो ये डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप कहाँ से लेना चाहते हैं। हम तो बेस्ट पाइल में से ही पत्ता लेंगे, तो इसको इस तरीके से शफल कर लिया और शफल करने के बाद में एक पत्ता बेस्ट पाइल में से निकाल लिया। अब देखते हैं बाई लक क्या पत्ता आया है उसके पास। तो उसके पास चिड़ी की दहली आई है, तो चिड़ी की दहली जब वो चलेगा तो प्लेयर टू उसको चिड़ी की तिक्की चल देगा। तो ये वापस से प्लेयर वन का हाईएस्ट कार्ड है, ये तो वेस्ट पाइल में चला जाएगा और उससे दोबारा से पत्ते निकालने पड़ेंगे। फिर वो एक पत्ता निकालता है, फिर वो चिड़ी की गुल्ली आती है और, और प्लेयर टू इस पे चिड़ी की दुक्की चल देता है और ये बेस्ट पाइल में चला जाता है। अब प्लेयर वन को फिर से पत्ता लेना पड़ेगा।
और उसे वही चलना पड़ेगा। और प्लेयर टू अब ईट पे ठुल्ला दे देगा पान के सत्ते का, और उसके पत्ते खत्म हो गए हैं और प्लेयर वन के पास पत्ते बच गए हैं। तो देखा लास्ट में आ, कैसे कोई भी प्लेयर इस गेम को जीत सकता है। दोस्तों इस गेम के अंदर एक खास रूल होता है जिसे बोलते हैं टेक कार्ड। तो यदि कोई भी प्लेयर चाहे तो कभी भी अपने अगले वाले प्लेयर के सारे पत्ते ले सकते हैं। ये रूल थोड़ा अजीब है क्योंकि हमको इस गेम के अंदर हमारे पत्ते पूरे निकालने होते हैं तो हम बगल वाले के पत्ते क्यों लें, लेकिन उसका फ़ायदा ये होता है कि काफ़ी बार हमको ऐसा लगता है कि बगल वाला हमको सारे पत्तों के ऊपर ठुल्ला दे रहा है या फिर उसके पास में सारे ही पत्ते छोटे हैं, तो हम उसके ही पत्ते ले सकते हैं। ऐसा वो प्लेयर गेम में कितनी भी बार कर सकता है जो अपने अगले प्लेयर से वो पत्ते ले सकता है। पत्ते लेते वक्त एक ही कंडीशन होती है कि चलने की बारी उसी प्लेयर की होनी है जिसे पत्ते लेने हैं। पहले ही राउंड में हुक्म के इक्के पर कोई प्लेयर ठुल्ला दे देता है तो वो पत्ते सारे वेस्ट पाइल में चले जाएंगे और प्लेयर जिसने हुक्म का इक्का चलाया है उसको दोबारा चांस मिलेगा चलने का। तो दोस्तों कैसा लगा आपको गेम? यदि गेम आया हो पसंद कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसे आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर के साथ खेलिएगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कर दीजिएगा और यदि आपको हमारे वीडियो इसी तरीके से पसंद आते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.